हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है आज के इस नए वीडियो में। आज हम लोग देखेंगे हज़ार स्क्वायर फीट छत ढलाई में हमारा सीमेंट sand aggregate तीनों क्वांटिटी क्या लगने वाला है। तो देखिए, एक बार हम लोग छत का ढलाई का अपने ही चैनल पे लाइव वीडियो डाले हुए थे, जो छत हमारा ढलाई हो रहा है, इस वीडियो को थोड़ा देख लें। उसके बाद हम लोग कैलकुलेशन पार्ट में जाएंगे और पूरा कैलकुलेट करेंगे। इस वीडियो का ये हमारे चैनल पे ही लाइव किया गया वीडियो है। चलते हैं अब कैलकुलेशन पार्ट पे, वीडियो को बंद करते हैं और हम लोग कैलकुलेशन पार्ट पे चलते हैं। तो हमें 1000 स्क्वायर फीट का जब हम लोग स्लैब लेते हैं, 1000 स्क्वायर फीट का हमारा है, 1000 स्क्वायर फीट हमको स्लैब ढालना है, ठीक है। तो उसमें प्राय क्वेश्चन रहता है, 1000 स्क्वायर फीट जब हम लोग स्लैब ढालेंगे तो उसमें सीमेंट sand aggregate कितना लगने वाला है, ठीक है। तो उसी का आज हम लोग बात करेंगे सीमेंट sand aggregate के क्वांटिटी निकालने का। तो सबसे पहला हम लोग क्वांटिटी जो निकालेंगे वो सीमेंट का निकालेंगे, सीमेंट। दूसरा जो हम निकालने वाले हैं किसका, sand का। तीसरा जो हम निकालने वाले हैं aggregate का, aggregate का, ठीक है। शॉर्ट फॉर्म लिख रहे हैं aggregate का। तीनों का क्वांटिटी दिखेंगे। तो सबसे पहले जब हम लोग हम लोग बेसिक से चलने वाले हैं, जैसे हज़ार स्क्वायर फीट हम लोग अगर ढलाई कर रहे हैं तो सबसे पहले वो पता होना चाहिए आपको कि ग्रेड ऑफ कंक्रीट क्या यूज करने वाले हैं और हमारा थिकनेस जो हम लोग स्लैब ढालते हैं, छत ढलाई करते हैं, तो उसका थिकनेस क्या होता है। तो वो हम लोग जो स्लैब ढलाई करेंगे उसका ग्रेड ऑफ कंक्रीट जो रखने वाले हैं वो हम लोग रखने वाले हैं M twenty grade of concrete. M twenty grade of concrete का हमें रेशियो पता होना चाहिए। तो रेशियो जो एम ट्वेंटी कंक्रीट का होता है one is to one point five is to three, इस रेशियो में एम ट्वेंटी ग्रेड का होता है। एक रेशियो सीमेंट होता है तो डेढ़ रेशियो sand होता है, और तीन अगर हम एक तसला सीमेंट देते हैं तो उसमें डेढ़ तसला sand देंगे और तीन तसला aggregate देने वाले हैं। एम ट्वेंटी aggregate से ग्रेड सॉरी से कंक्रीट अगर हम लोग बनाते हैं, ये मिनिमम होता है आरसीसी मेंबर के लिए एम ट्वेंटी से बनाइए, ठीक है। तो यहाँ आ गया। हमें दूसरा हमें जो पता होना चाहिए कि थिकनेस क्या रखते हैं छत का। तो छत का थिकनेस जो रखते हैं हम लोग वो पाँच इंच से छः इंच तक रखते हैं। तो हम लोग जो इसमें रखेंगे थिकनेस ऑफ स्लैब वो हम लोग सिक्स इंच रखेंगे, ठीक है। स्लैब थिकनेस जो रखेंगे हम लोग, S L A B slab thickness स्लैब थिकनेस जो हम लोग रखने वाले हैं वो रखने वाले हैं सिक्स इंच। अगर आपको कुछ भी नहीं आ रहा होगा तो हम लोग इतने बेसिक से चलेंगे कि आपको समझ में आ जाएगा, ठीक है। तो चलिए हम लोग एकदम बेसिक से चल रहे हैं। हम लोग ग्रेड डिसाइड कर लिए कि इस ग्रेड का हम लोग कंक्रीट यूज करने वाले हैं एक हज़ार स्क्वायर फीट ढलाई में, और हम लोग स्लैब का क्या थिकनेस रखने वाले हैं वो छः इंच हम लोग ले लिए, चार इंच से छः इंच। तो सबसे पहले निकालने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, वॉल्यूम निकालना पड़ेगा। तो टोटल वॉल्यूम में हमारा वेट aggregate टोटल वॉल्यूम में कितना लगने वाला है कंक्रीट, तो वेट वॉल्यूम निकाल लेते हैं हम लोग। ये जो वॉल्यूम आएगा हमारा वेट आएगा, ये ध्यान रखना है। मैं इनिशियल में लिख देता हूँ, ये बेटर रहेगा। वेट वॉल्यूम हम लोग निकाल रहे हैं, ठीक है। वेट वॉल्यूम जो निकालेंगे, यहाँ तो एरिया तो हमारे पास दिया हुआ है स्क्वायर फीट में, ठीक है, हज़ार स्क्वायर फीट हमारा एरिया है, उसको हम लोग सिक्स इंच है तो इसको फीट में कन्वर्ट करेंगे, डिवाइडेड बाई ट्वेल्व कर देंगे, तो यहाँ से हमारा क्या आ जाएगा, जीरो पॉइंट फाइव फीट आ जाएगा, ठीक है। अब हम लोग यहाँ से वॉल्यूम निकाल लेते हैं, एरिया इंटू डेप्थ कर देंगे, तो एरिया कितना है हज़ार इंटू ज़ीरो पॉइंट फाइव फीट, तो यहाँ से आ जाएगा ये पाँच सौ। कैलकुलेटर को हमें हमेशा पास में रखना है, तो यहाँ क्या हो जाएगा पाँच सौ सी, यहाँ फीट में सी एफ टी हो जाएगा, क्यूबिक फीट में आ जाएगा, ठीक है। इतना क्यूबिक फीट, 500 क्यूबिक फीट हमारा वेट वॉल्यूम ऑफ कंक्रीट चाहिए 1000 स्क्वायर फीट अगर हम लोग ढलाई करने जा रहे हैं। तो सबसे पहले वेट वॉल्यूम को हमें ड्राई वॉल्यूम में कन्वर्ट करना पड़ेगा। हम लोग ये सब चीज़ इस वीडियो में नहीं करेंगे क्योंकि हम लोग वन मीटर क्यूब के लिए हम लोग पहले वीडियो में निकाल चुके हैं। उस वीडियो का अगर आप लोग अभी तक उस वीडियो को नहीं देखें तो उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से जाके उस वीडियो को देख लीजिए, या वन मीटर क्यूब में कितना बोरी sand सीमेंट aggregate लगने वाला है वो वहाँ से देख लीजिए, क्योंकि उस चीज़ को हम लोग अगर यहाँ डिस्कस करने लगेंगे तो पाँच मिनट हमारा ज़्यादा वीडियो बनेगा, पाँच मिनट लंबा वीडियो बनेगा, क्योंकि हम लोग पहले डिस्कस कर चुके हैं, तो उस वीडियो को जाके देख लें। तो वन मीटर क्यूब में यहाँ देख लीजिए कितना है वेट वॉल्यूम हमारा, पाँच सौ सी एफ टी हुआ। इसको सबसे पहले हम लोग मीटर क्यूब में कन्वर्ट कर लेते हैं। तो one metre cube equal to जो हमारा होता है, one metre cube equal to होता है हमारा thirty five point three one five C F T, ठीक है। ये कन्वर्जन है हमारा। तो इसको हम लोग क्या करेंगे, फाइव हंड्रेड C F T divided by thirty five point, तो यहाँ से हमारा मीटर क्यूब में आ जाएगा thirty five point three one five. इसको हम लोग कैलकुलेटर में डिवाइड कर देते हैं, five hundred divided by thirty five point three one five, तो यहाँ से आ जाएगा fourteen point one five eight. आप लोग खुद भी कैलकुलेटर में इस चीज़ को करें जिससे कि आपके लिए भी आगे करने में आसानी रहे। Fourteen point one five eight metre cube हो गया। इसको हम लोग थोड़ा ज़्यादा और कम के लिए हम लोग अप्रॉक्स ले लेते हैं पंद्रह मीटर क्यूब। हम लोग अगर छत ढलाई करने वाले हैं हज़ार स्क्वायर फीट का, तो पंद्रह मीटर क्यूब हमारा कंक्रीट लगने वाला है छत ढलाई में। ये हमारा वेट वॉल्यूम है। अगर हम लोग वेट वॉल्यूम को ड्राई वॉल्यूम में कन्वर्ट करते हैं तो वो क्या होता है, fifty five percent, fifty four percent increase हो जाता है। लेकिन हम लोग एक मीटर क्यूब का इससे पहले कैलकुलेशन किए वेट वॉल्यूम का, तो और हमें याद भी रखना चाहिए वन मीटर कंक्रीट में कितना कितना लगता है। तो सीमेंट का क्वांटिटी जो लगता है वन मीटर क्यूब में, वो आपको एग्जैक्ट मैं बताऊं तो चार सौ तीन के जी लगता है, ठीक है, चार सौ तीन के जी। इसको आप अगर कन्वर्ट करते हैं बैग्स में तो एट बैग अप्रॉक्स लेके चलते हैं, तीन के जी को हम लोग नहीं यहाँ काउंट कर रहे हैं, एट बैग्स आप ले लीजिए। दूसरा हमारा क्या है, sand है, वन मीटर क्यूब का निकाल रहे हैं, उससे हम पंद्रह से मल्टीप्लाई कर देंगे तो पंद्रह का निकल जाएगा हमारा, क्योंकि वन मीटर क्यूब का हमें पता है ऑलरेडी, और हमारा पंद्रह मीटर क्यूब लगने वाला एक हज़ार स्क्वायर फीट ढलाई में। तो यहाँ से हमारा होगा fourteen point, fourteen point eight, fourteen point eight C F T one metre cube में लगता है, तो इसको अप्रॉक्स ले लीजिए पंद्रह C F T. Aggregate calculate करने का ज़रूरी नहीं रहता है, क्योंकि आप लोग देख सकते हैं aggregate जितना लगने लगेगा उसका डबल क्या होगा, सॉरी sand जितना लगेगा उसका डबल aggregate लगेगा। तो सिंपली यहाँ से aggregate लिख दें, aggregate कितना लगेगा हमारा, पंद्रह से थर्टी सी एफ टी। तो हज़ार स्क्वायर फीट जब हम लोग ढलाई करेंगे तो उसमें क्या करेंगे, अब अब हम लोग हज़ार स्क्वायर फीट ढलाई के लिए पंद्रह मीटर क्यूब लगना है कंक्रीट, तो पंद्रह मीटर क्यूब के हिसाब से हम लोग निकाल लेते हैं। सीमेंट जो लगना है, सीमेंट का हम लोग क्वांटिटी जब निकालेंगे तो वो आएगा हमारा eight into fifteen, eight into fifteen, तो यहाँ से हो जाएगा एक सौ बीस bag, fifteen into eight one twenty bag.
वन ट्वेंटी बैग लगने वाला है, ठीक है। अब दूसरा हमारा sand हो गया, sand कितना लगने वाला है आप लोग भी इजीली कैलकुलेट कर सकते हैं, आप अपने से कैलकुलेट करें तो बेहतर होगा। ए कितना है पंद्रह सी एफ टी, तो पंद्रह इंटू पंद्रह सी एफ टी, पंद्रह इंटू पंद्रह कर देंगे दो सौ पच्चीस होता है, पंद्रह इंटू पंद्रह टोटल दो सौ पच्चीस C F T, two two five C F T. जब भी इस तरह का material calculation या किसी तरह का वीडियो कैलकुलेशन वाला देखें तो उसमें क्या करें, पेन पेपर लेके बैठें, कैलकुलेटर लेके, और खुद से भी कैलकुलेट करते जाएं, जिससे कि आगे जब आप लोग कैलकुलेशन करें तो इजी रहे, ठीक है। अगला हम sand के बाद aggregate पे चलते हैं। aggregate, aggregate का क्वांटिटी जब कैलकुलेट, राइटिंग अच्छा नहीं हो रहा है क्योंकि हम लोग माउस से इसको बना रहे हैं। फिफ्टीन, थर्टीन इंटू फिफ्टीन हो जाएगा, इसका एग्जैक्ट डबल हो जाएगा, कैलकुलेट करने कोई ज़रूरी नहीं है। दो से इंटू कर दीजिए इसमें, तो ज़ीरो फोर फाइव फोर, साढ़े चार सौ सी एफ टी। तो ये जो है हमारा लगने वाला है कितना, सीमेंट sand aggregate, ये लगने वाला है टोटल हमारा एक हज़ार स्क्वायर फीट अगर हम लोग ढलाई करते हैं तो इतना हमारा लग जाएगा सीमेंट sand और aggregate. इसका हम लोग रेट एक छोटा सा वीडियो एक से दो मिनट का बनेगा, पार्ट टू हम लोग बना लेंगे, ये पार्ट वन रख देते हैं क्योंकि अगर हम लोग इस रेट एनालिसिस करने लगेंगे तो इसमें क्या होगा, लंबा वीडियो बन जाएगा। तो इस वीडियो में यहीं तक रखते हैं। एक हज़ार स्क्वायर फीट ढलाई कर देंगे अगर एम ट्वेंटी ग्रेड का, और छः इंच अगर हम लोग ढलाई करेंगे तो एक सौ बीस बोरी sand लगने वाला, सॉरी सीमेंट लगने वाला है, दो सौ पच्चीस सी एफ टी sand लगने वाला और aggregate जो लगने वाला है साढ़े चार सौ सी एफ टी हमारा aggregate लगने वाला है। तो दोस्तों इस वीडियो में यहीं तक। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।